जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस महत्वपूर्ण मैराथन में। आज हम उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की 500 क्वेश्चन एक घंटे के अंदर देखेंगे, ठीक है, जिसमें हम सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर के टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। और देखिए, इसमें हमने उत्तर प्रदेश के साथ साथ भारत के भी उन सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को जोड़ रखा है जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को स्टार्ट करते हैं अपने पहले टॉपिक के साथ। तो देखिए दोस्तों, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन है उत्तर प्रदेश की? तो दोस्तों लक्ष्मी सिंह उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी है। उसके बाद पहला पुलिस विश्वविद्यालय कहाँ पे खुला है? तो दोस्तों राष्ट्रीय पुलिस विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा में, ठीक है। तो सभी महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, तो आप सेशन के लास्ट तक बने रहेंगे। साइबर थानों की संख्या उत्तर प्रदेश में कितनी हो गई है? तो दोस्तों अभी हाल फिलहाल में सत्तावन नए साइबर थाने खुले हैं उत्तर प्रदेश में और पचहत्तर जिलों में अभी साइबर थाने हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद यूपी में केंद्रीय जेलों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों आठ केंद्रीय जेलों की संख्या है। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कहाँ कहाँ पे, तो आगरा, बरेली, फतेहगढ़, नैनी, वाराणसी, लखनऊ और इटावा, इन सभी में मतलब केंद्रीय जेलों की संख्या है, ठीक है। यही आठ जिले हैं, याद रखेंगे आप। चलिए आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी कौन बने हैं? तो दोस्तों Shri Prashant Kumar, most important. UP police का नया एंथम सॉन्ग कौन सा है? तो इसको ना आप मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, फोर स्टार लगा के, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, चट्टानों की जिद पिघला दी, बाजू को आग बनाया है, कांधे पर सितारे नहीं, हमने यूपी का मान सजाया है। ये है यूपी पुलिस का नया एंथम सॉन्ग। इसके गीतकार यानी लिखने वाले कौन है? रितेश रजवाड़ा जी, ठीक है। उसके बाद इसका जो मतलब गायन किया है यानी गाया है इसको, तो उनका नाम है कुंवर अंशित जी, ठीक है। तो ये सभी महत्वपूर्ण फैक्ट, और ऐसे ही अब हम वन लीनियर एकदम पूरा एकदम धड़ल्ले से पूरा रिवाइज करेंगे और सभी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं। सेशन को लाइक कर लीजिएगा। और देखिए आपका एग्जाम बस एक दो दिन और है, तो इसको ना रिवीजन के दृष्टिकोण से लीजिएगा, बिल्कुल फास्टली हम इसको देखेंगे। जनवरी 2024 में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश कौन सा बना है? तो दोस्तों भारत बना है। शीर्ष तीन देश कौन कौन से हैं? तो पहले पे चीन है, दूसरे पे भारत है, तीसरे पे जापान है। तो दोस्तों एक प्रश्न और आप याद रखिएगा कि अगर स्पंज आयरन की बात होगी तो भारत प्रथम स्थान पे है, ठीक है। उसके बाद दूसरा देखिए टॉपिक, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जिसको हम सीआईएसएफ के नाम से जानते हैं, उसमें पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? तो दोस्तों नीना सिंह, इनका नाम बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। दूसरी बार भूटान प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है सेरिंग टोबगे। उसके बाद भारत सरकार ने किस वर्ष तक देश में पांच ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था तक पहुंचने का लक्ष्य रखा है? तो दोस्तों 2028 तक। अनुभव पुरस्कार योजना की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो दोस्तों पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के द्वारा। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों सेंथिल पांडियान सी को।
डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, तो इसका फुल फॉर्म है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका पहले नाम जी ए टी टी था, ठीक है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के अनुसार देश का सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों महाराष्ट्र है। इसमें शीर्ष तीन राज्य अगर पूछा तो आपको महाराष्ट्र का नाम, मध्य प्रदेश का और छत्तीसगढ़ का नाम याद रखना है, ठीक है। उसके बाद भारतीय नौसेना ने किस देश में आयोजित हुआ अभ्यास सी ड्रैगन 24 में भाग लिया है? तो दोस्तों अमेरिका में, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं अपने अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों पे। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2024 का समापन समारोह हुआ है, तो दोस्तों कहाँ पे हुआ है? रोम में। तो दोस्तों एक चीज और याद रखेंगे, 2023 को बाजरा वर्ष घोषित किया गया था, ठीक है, जिसको हम मिलेट ईयर के नाम से जानते थे 2023 को, जिसका समापन रोम में हो चुका है। हाल ही में उत्तर कोरिया के प्रतिबंधों की निगरानी के संयुक्त राष्ट्र पैनल के आदेश पर कि, किसने वीटो किया? तो दोस्तों रूस ने। दुनिया का सबसे बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो दोस्तों उसका नाम है जेम। हाल ही में पर्यटकों के लिए सिगमोत्सव 2024 कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो दोस्तों गोवा में। उसके बाद हाल ही में फिक्की महिला संगठन के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है जयश्री दास। उसके बाद हाल ही में मियामी ओपन 2024 में पुरुष एकल फाइनल जीतने वाली सबसे उम्र दराज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है रोहन बोपन्ना, ठीक है। हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध झांसी क्राफ्ट जीआई टैग मिला है? तो दोस्तों अगर बात करें तो वो है Uttar Pradesh, जिसको मिला है सांझी क्राफ्ट को जीआई टैग। यहाँ पे थोड़ा सा झांसी हो गया है तो सांझी क्राफ्ट को जीआई टैग मिला है, याद रखेंगे। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों मीना चरंदा को। उसके बाद अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में हॉकी इंडिया ने किसे पुरुष वर्ग का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी नामित किया है? तो दोस्तों उनका नाम क्या है? उनका नाम है दोस्तों, बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में इनका नाम बताइएगा। उसके बाद हाल ही में लॉन्च भारत की पहली एआई आधारित फिल्म कौन सी है दोस्तों? तो उसका नाम है इरा, ठीक है। तो मैं आपको हिंट दे देता हूं, हॉकी इंडिया ने किस पुरुष वर्ग का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी नामित किया है, तो उनके नाम में सिंह आता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपने अन्य महत्वपूर्ण टॉपिकों के ऊपर। गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2024 किसको मिला है? तो दोस्तों आलोक शुक्ल को। किस मानवतावादी पुरस्कार 2021 किसे मिला है? तो दोस्तों के आई एस, ठीक है, ये रतन टाटा को मिला है और 2023 में बिल गेट्स को मिला है। आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 किसे मिला है? तो दोस्तों पावुलरी सुब्बाराव को। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 किन्हें मिला है? तो अमिताभ बच्चन को। एबल पुरस्कार 2024 किसे मिला है? तो दोस्तों मिशेल टेलाग्रांड को। इरास्मस पुरस्कार 2024 किसे मिला है? तो अमिताभ घोष को।
2024 प्रिट्जर पुरस्कार किन्हें मिला है? तो दोस्तों उनका नाम है रिकिन यामामोटो, ठीक है, Riken Yamamoto. Miss World 2024 Krystyna Pyszková को मिला है। 2023 जीडी बिरला पुरस्कार किन्हें मिला है? तो दोस्तों डॉक्टर आदिति सेन डे को। 58 ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? तो दोस्तों जगत गुरु रामभद्राचार्य और गुलजार को, ठीक है, याद रखेंगे आप, महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए। असम वैभव पुरस्कार 2024 किसे मिला है? तो रंजन गोगोई जी को। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किन्हें मिला है? तो वी आर कंबोज को। केपीपी नामीबिया पुरस्कार किसे मिला है? तो दोस्तों एस स्वामीनाथ को, ठीक है, एस सोमनाथ को। तैंतीसवां सरस्वती सम्मान किसे मिला है? तो दोस्तों प्रभा वर्मा को, उनके रुद्र सात्विकम के लिए, ठीक है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। उसके बाद चलिए अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों करीना कपूर को। हाल ही में यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार 2024 से फिलिस्तीन को सम्मानित किया गया है। हाल ही में किस राज्य के अजरक वस्त्रकला को जीआई टैग मिला है? तो दोस्तों गुजरात के। हाल ही में केंद्र सरकार ने कहाँ आठ रेलवे स्टेशनों के नाम में परिवर्तन किया है? तो दोस्तों Uttar Pradesh के। हाल ही में जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण के प्रमुख पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों संजय कुमार मिश्रा जी को। हाल ही में किसे, किस अभिनेत्री को पंडित लच्छू जी महाराज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों हेमा मालिनी को। विश्व की सबसे ऊंची वैधशाला किस देश में स्थापित की गई है? तो दोस्तों जापान में। स्कूल ऑन व्हील्स पहल किस राज्य में शुरू की गई है? तो दोस्तों मणिपुर में। यूपीएससी का निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों हंसा मिश्रा को। लोकतंत्र के तीसरे शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो दोस्तों हुआ है दक्षिण कोरिया में। उसके बाद व्हिटली गोल्ड प्लस पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों पूर्णिमा देवी बर्मन को, ठीक है। चलिए बात करते हैं, भारत ने कब तक अपना खुद का भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन बनाने की योजना बनाई है? तो दोस्तों वर्ष 2035 तक, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कौन सा देश चंद्रमा की परिक्रमा के लिए चांग ई सिक्स अन्वेषण मिशन लॉन्च किया है? तो दोस्तों कर चुका है चीन, ठीक है। देखिए सभी के सभी प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं, ध्यान से सुनिएगा एक बारी, उसके बाद आप एग्जाम में अपने आप को कॉन्फिडेंस में देखेंगे, ठीक है। तो आप सभी टॉपिक ध्यान से सुनिएगा और अंतिम तक बने रहिएगा। वित्त मंत्रालय के हालिया रिपोर्ट के अनुसार अप्रैल 2024 में कितने लाख करोड़ रुपए का जीएसटी संग्रह प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों दो दशमलव एक जीरो लाख करोड़ रुपए का। हाल ही में भारत 2025 से 2030 तक किस देश के सिविल सेवा कर्मियों को प्रशिक्षित करने में सहमत हुआ है? तो दोस्तों बांग्लादेश के, ठीक है। और देखिए बांग्लादेश उत्पात मचा रहे हैं, अब कोई क्या ही समझाए, है ना। हाल ही में किस देश ने लंबे समय से चली आ रही मुद्रा संकट को दूर करने हेतु नई मुद्रा नीति जिग लॉन्च की है? तो दोस्तों जिम्बाब्वे ने। उसके बाद मानवीय संकट के कारण किस देश को हाल ही में विश्व बैंक से चौरासी मिलियन डॉलर की सहायता प्राप्त हुई है? तो दोस्तों अफगानिस्तान को। उसके बाद नवीनतम वार्षिक विश्व प्रेस सूचकांक में भारत 180 देशों में किस स्थान पर है? तो दोस्तों एक सौ छठवें स्थान पर है, किसमें? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है, याद रखेंगे। ऑल इंडिया रेडियो के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है मौसम चक्रवर्ती, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद भारत का सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल भारत रंग महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो दोस्तों कच्छ गुजरात में। जनवरी 2024 में चाड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो उनका नाम है सुक्सेस मसराजी, ठीक है। अल सल्वाडोर के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है नायब बुकेले, ठीक है। सूचना एवं प्रसारण मंत्री, ठीक है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है संजय जाजू, ठीक है। कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो उनका नाम है दोस्तों ओल्जस बेक्टेनोवा, ठीक है। तो दोस्तों सभी के सभी प्रश्न बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हैं, इसमें आप उत्तर प्रदेश के साथ साथ भारत प्लस अंतर्राष्ट्रीय स्तर के भी करंट अफेयर पाएंगे, ठीक है। तो आप निश्चिंत होकर इस सेशन को कंप्लीट वॉच कीजिए, ठीक है, और एग्जाम में आप कम से कम पाँच छह क्वेश्चन इसी सेशन से देखने को पाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, प्रसिद्ध गणित शिक्षक और सुपर थर्टी के संस्थापक आनंद कुमार को किस देश का, किस देश से गोल्डन वीजा प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात से। पंद्रहवें आईसीसी विश्व कप 2024 का एक दिवसीय खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने। इसमें उप विजेता भारत रहा है, संस्करण ये पंद्रहवां था। पुरानी पेंशन योजना को लागू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन बना है? तो दोस्तों सिक्किम बना है। फिनलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है अलेक्जेंडर स्टब। केपी नाम्बियार पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है एस सोमनाथ। उसके बाद चेन्नई सुपर किंग्स ने अपना आधिकारिक स्पोर्ट्स किसे बनाया? तो दोस्तों एतिहाद को, ठीक है। स्पॉन्सर की बात हो रही है दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स ने अपना आधिकारिक स्पॉन्सर किसे बनाया है? तो एतिहाद को, याद रखेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे अन्य प्रश्नों पे। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के रूप में किसे चुना गया? तो दो, दोस्तों रोहित शर्मा थे, ठीक है, दोनों में टी ट्वेंटी में भी और ओडीआई में भी। उसके बाद किस देश में विश्व की पहली हवाई टैक्सी का शुभारंभ किया गया है? तो दोस्तों दुबई में, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। किस राज्य में छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला का आयोजन किया गया? तो दोस्तों हैदराबाद तेलंगाना में, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हैदराबाद तेलंगाना याद रखेंगे। उत्तराखंड हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? तो दोस्तों उनका नाम है रितु बोहरा जी, ठीक है। उसके बाद छाछठवें ग्रैमी अवार्ड 2024 से बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसने जीता है? तो दोस्तों दिस मोमेंट ने, और शक्ति नाम का वो सेटअप है, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद अंतरिम बजट 2024-25 के अनुसार कौन सा देश भारतीय सहायता प्राप्त करने वाला शीर्ष देश बना है? तो दोस्तों भूटान है। उसके बाद मालदीव की थोड़ी सी मतलब जो ग्रांट दी जाती है उसको घटाया गया है। कर्णा-, कर्नाटक हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो दोस्तों पीसी दिनेश कुमार। भारत के नए स्वास्थ्य सचिव कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है अपूर्व चंद्रा।
उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट राधा रतूड़ी जी, ठीक है। देखिए पहली बार महिला बनी है तो वहां से प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो मुख्य सचिव उत्तराखंड की पहली महिला बनी है राधा रतूड़ी, ठीक है। यमन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो उनका नाम है अहमद अवद बिन मुबारक, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन इसमें का, ठीक है, भारतीय सेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है उपेंद्र द्विवेदी, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले पेज पे। किस राज्य के हाटी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। आजादी के बाद समान नागरिक संहिता लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों उत्तराखंड है। भारत ने किस देश के साथ अपनी सीमा पर बाड़ लगाने का फैसला लिया है? तो दोस्तों म्यांमार के साथ। किस राज्य ने नशे यानी ड्रग्स के खिलाफ धामी अभियान की शुरुआत की है? तो दोस्तों उत्तराखंड ने। तो धामी अभियान का क्या मतलब उद्देश्य है ये भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों उत्तराखंड में ड्रग्स यानी नशे को रोकना, ठीक है। उसके बाद 2024 में कितने लोगों को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? दोस्तों पांच लोगों को किया जा चुका है, जिसमें मरणोपरांत प्राप्त हुआ है चौधरी चरण सिंह को, उसके बाद एम एस स्वामीनाथन को, कर्पूरी ठाकुर जी को, पीवी नरसिम्हा राव को, उसके बाद साथ में लाल कृष्ण आडवाणी जी को भी भारत रत्न मिला है। तो याद रखेंगे इन पांचों का नाम, बहुत महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के लिए। उसके बाद किस देश में विश्व रक्षा प्रदर्शनी 2024 का आयोजन किया गया? तो दोस्तों सऊदी अरब में, ठीक है, याद रखेंगे। अपशिष्ट जल प्रबंधन के लिए जल योद्धा पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों नोएडा प्राधिकरण को, ठीक है। तो नोएडा प्राधिकरण का आप ध्यान में रखिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये नोएडा नहीं है, नोएडा है, ठीक है। उसके बाद किस राज्य में मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना लागू किया गया है? तो दोस्तों राजस्थान में अब दिया जाएगा मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना। मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में नामीबिया से लाए गए चार चीतों की क्या हो गई है? मृत्यु हो गई है। तो दोस्तों आ, किस संक्रमण से हुई है? उसका नाम है सेप्टिसीमिया संक्र सेप्टिसीमिया नाम का एक संक्रमण है, जिसकी वजह से कूनो नेशनल पार्क में नामीबिया से जो चार चीते लाए गए थे उनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है। उसके बाद भारतीय नौसेना ने किस वर्ष को नौसेना नौ वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो दोस्तों 2024 को याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर किस भारतीय वायुसेना की स्क्वाड्रन लीडर को वीरता के लिए वायुसेना पदक से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों निकिता मल्होत्रा जी को। विश्व कैंसर दिवस 2024 की थीम क्या है? तो दोस्तों close the care gap, everyone deserve access to cancer care, ठीक है। तो दोस्तों प्रतिवर्ष 4 फरवरी को कैंसर डे मनाया जाता है, उसके जागरूकता के लिए आप याद रखेंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं, फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का संबंध उड़ीसा से है। और एक चीज और, भारत का जो सबसे लंबा नदी बांध है, ठीक है, जिसको हम हीराकुंड के नाम से जानते हैं, वो उड़ीसा में आपको महानदी के ऊपर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद उत्तर प्रदेश के किस शहर में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों वृंदावन में, ठीक है। राष्ट्रपति महात्मा गांधी को समर्पित देश का पहला तांबे का आवरण वाला सबसे बड़ा बापू टावर कहाँ स्थापित किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये पटना बिहार में, ठीक है, तो याद रखेंगे। उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है जो गगनयान मिशन 2024 में पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी? तो दोस्तों उसका नाम है व्योम मित्री, ठीक है। क्या नाम है? व्योम मित्र, ठीक है। ये क्या है? एक महिला रोबोट का नाम है जो गगनयान मिशन 2024 में से पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी, ठीक है। याद रखेंगे ये मिशन से पहले इनको भेजा जाएगा, ठीक है। कौन सा देश 2024 में ब्रिक्स की अध्यक्षता करेगा? तो दोस्तों रूस करेगा, याद रखेंगे। उसके बाद एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, संजीव कुमार जोशी जी। कोमोरस के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है अजाली आसमानी जी, ठीक है। किस कंपनी ने दुनिया की पहली मेथेनॉल सक्षम कंटेनर जहाज को लॉन्च किया है? तो दोस्तों मार्क्स ने, ठीक है। मलेशिया के सत्रहवें राजा कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है सुल्तान इब्राहिम। तो दोस्तों साथ में पानी पीते रहिएगा, लगातार सुनने से क्या है ना दिमाग थक भी सकता है, है ना। और एक इंपॉर्टेंट बात एकदम बिल्कुल ध्यान से सुने, एक बारी फिर से रिवाइज कर लें। अभी तो देखिए आपके एग्जाम में 10-15 दिन का टाइम है, तो इसको दो बार अगर आप देखते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से इसे समाप्त करते हैं और रिवाइज करते हैं। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है अनिल कुमार लाहौटी। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों संस्कृति मंत्रालय को। थीम क्या था? लोकतंत्र। भारतीय लोकतंत्र क्या है? जननी है, ठीक है, तो याद रखेंगे भारत लोकतंत्र की जननी इसका थीम है, ठीक है। समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो दोस्तों कच्छ गुजरात में, ठीक है, समुद्री शैवाल को बढ़ावा देने के लिए। कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में शीर्ष पर है? तो दोस्तों डेनमार्क शीर्ष पर है। शीर्ष तीन देश डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड है, ठीक है। तो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक इसमें क्या है कि जहां पे कम भ्रष्टाचार होता है तो टॉप पे डेनमार्क, सेकंड फिनलैंड और थर्ड पे न्यूजीलैंड, ठीक है। लगातार तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है, किसे मतलब सिलेक्ट किया गया है? तो जय शाह को, ठीक है। चलिए बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों उनका नाम है जन्निक सिनर। महिला ओपन 2024 अरीना सेबलेंका को दिया गया जो बेलारूस से संबंध रखती हैं। कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है शीर्षेंदु मुखोपाध्याय, ठीक है। विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? तो उनका नाम है रणधीर जायसवाल, याद रखेंगे। पीएम विश्वकर्मा योजना को शुरू करने वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? तो दोस्तों जम्मू कश्मीर। हमने इसके ऊपर एक बारी और बात किया था, ठीक है। किस राज्य में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर आश्रम बनकर तैयार हुआ है? तो दोस्तों राजस्थान में। किस राज्य सरकार ने एस सी एस टी छात्रों के लिए योग्य श्री पहल की शुरुआत की है? तो दोस्तों पश्चिम बंगाल। किस राज्य ने देश की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी सेवा वायु की शुरुआत की है? तो दोस्तों असम सरकार ने। किस राज्य में 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है? तो दोस्तों गुजरात में। ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के नए मेयर कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है कुलदीप टाटा। दुनिया का सबसे बड़ा लिथियम भंडार किस देश में, किस देश के साल्टन सागर में खोजा गया? तो दोस्तों कैलिफोर्निया के। उसके बाद बात करेंगे पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 में सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड हमने देख लिया, किस राज्य को मिला है दोस्तों? उड़ीसा को, और मंत्रालय है संस्कृत मंत्रालय। ठीक है, इसके ऊपर हम बात कर चुके हैं। वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट किसने जारी की है? तो दोस्तों विश्व बैंक ही जारी करता है। ठीक है, स्पेसएक्स के एक्स थ्री मिशन के अंतरस्तरीय अंतरिक्ष स्टेशन जाने वाले पहले तुर्की अंतरिक्ष कौन बने हैं, यात्री कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है अल्पर गेजेरवासी। ठीक है, तो याद रखेंगे। उसके बाद छियानवे ऑस्कर 2024 में नामित हुई भारतीय documentary film to kill a tiger का निर्देशन किसने किया है? तो दोस्तों उनका नाम है निशा पाहुजा। ठीक है, भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो दोस्तों उनका नाम है प्रीति। ठीक है, तो आप याद रखेंगे क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। किस देश ने पहला F I H hockey five S महिला विश्व कप 2024 का खिताब जीता है? तो दोस्तों पहली बार नीदरलैंड ने। ठीक है, उनहत्तरवां फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों रणबीर कपूर ने एनिमल मूवी में एक्टिंग के लिए। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कौन बनी है? तो आलिया भट्ट, राखी पर रानी की प्रेम कहानी। ठीक है, वर्ष 2024 में कितने लोगों को कीर्ति चक्र प्रदान किया जाएगा? तो दोस्तों छह लोगों को। नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो दोस्तों उनका नाम है नीतीश कुमार, याद रखेंगे उनका नाम। अमेरिका में पहली बार दोषी को फांसी देने के लिए किस गैस का उपयोग किया गया है? तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नाइट्रोजन गैस को। कहाँ पे? अमेरिका में। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2024 में हांगकांग को पीछे छोड़कर पहली बार विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार कौन सा देश बना है? तो दोस्तों भारत है। किसको पीछे छोड़ा है? हांगकांग को। टॉप थ्री शेयर बाजार वाले देश कौन कौन से हैं? तो अमेरिका, चीन और जापान। भारत किस स्थान पर आ गया है दोस्तों? चौथे स्थान पर। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। भारत के किस पूर्व उपराष्ट्रपति को पद्म विभूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है श्री वेंकैया नायडू जी को। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज को मरणोपरांत पद्म पद्म भूषण 2024 से सम्मानित किया गया है। इनका नाम क्या था? तो फातिमा बीबी। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज भी पूछा जाता है तो फातिमा बीबी हैं, इनको मरणोपरांत पद्म भूषण दिया गया। ठीक है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस, यहाँ पे दिवस लिखा है, दिवस है, ठीक है। 2024 का थीम क्या है? तो दोस्तों विकसित भारत। और एक बात और हमने अभी बात किया था, भारत लोकतंत्र की मातृका, ठीक है। बच्चों के लिए मलेरिया के खिलाफ दुनिया का पहला नियमित टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया है तो दोस्तों कैमरून नाम के देश ने। वर्ष 2024 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया है? दोस्तों 132 लोगों को। और अगर हम बात करें पद्म भूषण की, ठीक है, तो 5 भूषण की और पद्म विभूषण की बात करें तो 5 और पद्म भूषण की बात करें 17 और पद्मश्री की बात करें तो दोस्तों 110, ठीक है, तो याद रखेंगे। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, भारत का प्रथम केंद्र वित्त पोषित गौ अभयारण्य किस राज्य में बनाया जाएगा? तो दोस्तों मुजफ्फरनगर में, आपको पता होना चाहिए। और ये आ, किस योजना के अंतर्गत बनाया जा रहा है आप वो कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। उसके बाद फोर्ब्स 2023 की रिपोर्ट के अनुसार स्वर्ण भंडार के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो दोस्तों नौवें स्थान पर है। शीर्ष तीन देश कौन कौन से हैं? अमेरिका, जर्मनी और इटली। बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों कर्पूरी ठाकुर जी को अभी हमने डिस्कस किया था। भारतीय क्रिकेटर कंट्रोल बोर्ड, देखिए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने महिला वर्ग में क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है दीप्ति शर्मा, जो Uttar Pradesh से संबंध रखती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हो जाता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो दोस्तों 24 जनवरी को। इसका थीम क्या था? लर्निंग फॉर लास्टिंग पीस, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी को मनाया गया है। इसका थीम है learning for lasting peace. Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया? तो दोस्तों पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल को, जो Uttar Pradesh से संबंधित है। ये किस डेट को दिया जाता है पुरस्कार और सुभाष, सुभाष चंद्र बोस दिवस किस डेट को मनाया जाता है? जनवरी में आप बताएंगे किस डेट को। राष्ट्रीय मतदाता दिवस का कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 25 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। इस बारी का थीम क्या है दोस्तों? Nothing voting I vote for sure, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं, केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए जनवरी 2024 में एआई आधारित किस ऐप को लॉन्च किया है? तो दोस्तों उसका नाम है अनुवादिनी ऐप। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने करोड़ घरों में छत पर सौर पैनल स्थापित करने के उद्देश्य से किस योजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों 1 करोड़ घरों की बात हो रही है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के अंतर्गत 1 करोड़ घरों के छत पर अब क्या होगा? सौर पैनल स्थापित किया जाएगा, ठीक है। संयुक्त विशेष बल अभ्यास खंजर 2024 का 11वां संस्करण भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ है? तो दोस्तों भारत और किर्गिस्तान के बीच में यह होता है अभ्यास, ठीक है, और इसका नाम है खंजर। तो भारत और किर्गिस्तान और खंजर याद रखेंगे। किस राज्य में भारत की पहली पनडुब्बी पर्यटन सुविधा शुरू की जाएगी? तो दोस्तों द्वारका गुजरात में। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने जनवरी 2024 में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? तो दोस्तों केप वर्डे को, जो अफ्रीका का एक देश है, ठीक है।
अयोध्या राम मंदिर में इक्यावन इंच रामलला की मूर्ति का प्राण प्रतिष्ठा किस तिथि को की गई? तो दोस्तों 22 जनवरी 2024 को। जनवरी 2024 में जी सेवेंटी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों ये किया जाएगा आपके कहाँ पे, आप बताइए कमेंट सेक्शन में, ठीक है। इसका जवाब आप दीजिएगा क्योंकि मैंने इसको डिस्कस किया था। इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों ये भी मैं डिस्कस कर चुका हूं, आप बताएंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं अन्य पेजों पे। भारत के सबसे लंबे स्टे ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों गुजरात द्वारका में, ठीक है। फरवरी 2024 में किस देश को एफएटीएफ की वित्तीय अपराध निगरानी सूची से हटा दिया गया है? तो दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात को। पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो उनका नाम है शहबाज शरीफ। फरवरी 2024 में मिस वर्ल्ड 2024 संस्करण भारत में आयोजित किया गया, ठीक है। तो ये इकहत्तरवां क्रिस्टीना पिस्कोवा को मिला है, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको कीजिएगा, से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों डॉक्टर रितु करिथल और नवीन तिवारी को, ठीक है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गणतंत्र दिवस 26 जनवरी पर कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 प्रदान किए? तो दोस्तों 19 बच्चों को। असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो दोस्तों रंजन गोगोई, जो छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है। पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 23 जनवरी को, सुभाष चंद्र बोस की याद में, ठीक है। और एक महत्वपूर्ण बात आप हमें बताएंगे, ठीक है, देखिए सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती पर मनाया गया है, ठीक है, पराक्रम दिवस, और हमेशा 23 जनवरी को ही मनाया जाता है। एक चीज आप बताएंगे कि जो रंजन गोगोई हैं, ठीक है, ये इनका कार्यकाल कब से कब तक था, ठीक है, और वर्तमान में सीजेआई कौन है आप बताएंगे। चलिए बात करते हैं, किस राज्य ने हनुमानगढ़ी बेसन के लड्डू को जीआई टैग मिला है? तो दोस्तों किस राज्य के? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के अगर हम बात करें बेसन के लड्डू को तो जीआई टैग मिला है। ऑपरेशन अमृत किस राज्य में शुरू किया गया? तो दोस्तों केरल में, और केरल का नाम बदलकर अभी हाल में केरलम रखा जाने का प्रस्ताव रखा गया है। किस टाइगर रिजर्व को भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का दर्जा दिया गया है? तो दोस्तों पेंच टाइगर रिजर्व को, जो महाराष्ट्र से संबंध रखता है। जनवरी 2024 में विश्वनाथ आनंद को पछाड़कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए? तो दोस्तों उनका नाम है रमेश बाबू प्रज्ञानंदा। उत्तर प्रदेश के अयोध्या शहर में किस नदी पर भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नाव चलाई जाएगी? तो दोस्तों उसका नाम है सरयू नदी। टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 किसने जीता है? तो दोस्तों उनका नाम है रमेश बाबू प्रज्ञानंद। चौथे विंग्स इंडिया 2024 में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों बेंगलुरु हवाई अड्डा इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। किस राज्य सरकार ने महतारी वंदना योजना 2024 की शुरुआत की है? तो दोस्तों वो है आपका छत्तीसगढ़। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ग्वाटेमाला के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो उनका नाम है बर्नार्डो एरेवलो, ठीक है। और ग्लोबल गैर पावर द्वारा जारी मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग 2024 में भारत की रैंक फोर्थ है, ठीक है। ग्लोबल गैर पावर द्वारा जारी मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंक में दोस्तों अगर 2024 में बात करें तो भारत की रैंकिंग फोर्थ है, ठीक है। उसके बाद किस राज्य सरकार ने युवकों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए मिशन 60,000 की शुरुआत की है? तो दोस्तों हरियाणा राज्य सरकार ने। जनवरी 2024 में घुड़सवारी में अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो दोस्तों उनका नाम है दिव्यकृति सिंह, जो राजस्थान से संबंध रखती हैं, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 27वें युवा महोत्सव का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो दोस्तों नासिक महाराष्ट्र में किया गया है। इसका थीम क्या है? विकसित भारत 2047 युवा के लिए युवा के द्वारा, आप याद रखेंगे, ये थीम है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपने अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर। किस शहर में पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन किया है? तो दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र में, जिसका थीम क्या है? Decoding the green transition for India. Most important है, आप इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट कीजिएगा, ठीक है। किस शहर में पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन किया है? दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र, इसका थीम क्या है? Decoding the green transition for India. Taiwan के तीसरी बार राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो दोस्तों उनका नाम है लाई चिंगते। पचहत्तरवें एमी पुरस्कार 2024 में बेस्ट ड्रामा सीरीज का पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों सक्सेशन ने, ठीक है। उसके बाद अयोध्या में नवनिर्मित राम मंदिर की तीर्थ यात्रा के लिए किस राज्य सरकार द्वारा, ठीक है, किस राज्य सरकार ने रामलला दर्शन योजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं जनवरी 2024 में 100 अरब डॉलर का आंकड़ा पार करने की एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बने? तो दोस्तों 100 अरब डॉलर का आंकड़ा पार करके मुकेश अंबानी एशिया के सबसे धनी व्यक्ति बन गए हैं। और टॉप तीन लोगों की बात करें तो मुकेश अंबानी, गौतम अडानी और शिव नादर हैं, ठीक है। ब्रह्मांड के रहस्यों का पता लगाने के लिए किस देश ने कमल के आकार का आइंस्टीन प्रोब उपग्रह लॉन्च किया? तो दोस्तों चीन। इसको मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आप कीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस 2024 कब मनाया गया? तो दोस्तों 12 जनवरी को मनाया जाता है। इस बारी का थीम पूछा जाए तो इट्स ऑल इन माइंड, ठीक है, तो ये है इस बारी का theme it's all in mind. किस छावनी बोर्ड को स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का शीर्ष पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों महू कैंट को, ठीक है। टॉप थ्री छावनी बोर्ड कौन कौन से हैं? तो महू कैंट मध्य प्रदेश से संबंध रखता है, देवलाली कैंट महाराष्ट्र से, अहमदाबाद कैंट गुजरात से संबंध रखता है। उसके बाद Modi energizing a green future नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो दोस्तों Modi energizing a green future का जो विमोचन किया है तो भूपेंद्र यादव हैं। जनवरी 2024 में डेनमार्क के नए सम्राट कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है फ्रेडरिक एक्स, ठीक है। किस राज्य सरकार द्वारा बेरोजगार युवाओं के लिए युवा निधि योजना का शुभारंभ किया गया है? तो दोस्तों कर्नाटक के द्वारा। जनवरी 2024 में किस देश में किस देश में दूसरा अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों इसका आप राइट आंसर कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्योंकि ये मैंने डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, आगरा मेट्रो के जामा मस्जिद स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो दोस्तों उसका नाम रखा गया है मनकामेश्वर मंदिर मेट्रो स्टेशन। उसके बाद बौद्धिक वैश्विक वैद्यिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत का स्थान क्या है? तो दोस्तों बयालीसवां। शीर्ष कौन कौन से देश हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका टॉप पे है, उसके बाद यूनाइटेड किंगडम, उसके बाद फ्रांस है। तो भारत का स्थान अगर हम बात करें वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक में तो बयालीसवां है, ठीक है। विश्व बैंक की वैश्विक पर्यावरण सुविधा की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो दोस्तों विश्व बैंक की वैश्विक पर्यावरण सुविधा की पहली महिला निदेशक बनी है गीता बत्रा, ठीक है। उसके बाद फरवरी 2024 में भारत की सबसे बड़ी रक्षा उपकरण प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों पुणे महाराष्ट्र में। किस मशहूर अभिनेता को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों आसिफ सराफ को। दुनिया में सबसे ऊंचे रेलवे ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? तो दोस्तों चिनाब नदी पर। दुनिया में, ये दुनिया की है दोस्तों और भारत की भी है, ठीक है। भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी है? तो दोस्तों उनका नाम है जेंसिथा कल्याण। सीमा सुरक्षा बल की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? तो दोस्तों उनका नाम है सुमन कुमारी। उसके बाद किस देश में एथलेटिक्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2027 का आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों बीजिंग चीन में। तुवालू के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है फेलेटी टेओ, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं अन्य प्रश्नों पे। संसद सुरक्षा मुख्य किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है अनुराग अग्रवाल, ठीक है। फरवरी 2024 में जारी तेंदुआ रिपोर्ट 2022 के अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक तेंदुआ है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश 3907 तेंदुआ, ठीक है। उसके बाद एक मिनट, जस्ट वेट, हम्म, ओके बात करते हैं, क्या हम यहाँ पे थे? हाँ ओके। उसके बाद पांच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों Uttar Pradesh. और एक करोड़ की बात होगी तो हाल फिलहाल में कौन बना है आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, वो भी मैंने कवर किया है। उसके बाद पाकिस्तान के चौबीसवें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? शहबाज शरीफ, हमने डिस्कस किया। उसके बाद समुद्र लक्षण 2024 अभ्यास कहाँ किया गया है? तो दोस्तों मलेशिया में, याद रखेंगे। और भारत और किस देश के साथ किया गया है? तो दोस्तों मलेशिया के साथ, ठीक है। चौदहवें इंडिया डिजिटल अवार्ड में किसे startup of the year award से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है open network for digital commerce को, ठीक है, याद रखेंगे। चौथा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 की पदक तालिका में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष पर है? तो दोस्तों चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। लोकपाल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है क्या? एम खानविलकर, ठीक है, ए एम खानविलकर। उसके बाद किस राज्य में इक्कीसवां बायोसिया 2024 का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों हैदराबाद में। उसके बाद गूगल का जीमेल की तरह एक्समेल को लॉन्च करने की घोषणा किसने की है? ये मैंने कवर किया है, आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने आईपीएल 2024 से पहले अपना नाम बदलकर क्या नाम रख लिया है? तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु, ठीक है। तो रॉयल चैलेंजर बेंगलोर का आईपीएल से पहले अपना नाम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु रख लिया था, ठीक है। रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों मुंबई, ठीक है, और उप विजेता विदर्भ रहा है। तो ये रणजी ट्रॉफी की बात हुई है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो उनका नाम है राहुल सिंह। दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटिंग मस्जिद का निर्माण कहाँ किया गया है? तो दोस्तों सऊदी अरब में। एफएटीएफ का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है एलिसा डी एंडा मद्राजो, ठीक है, जो मैक्सिको से संबंध रखती हैं। मार्च 2024 में जारी तेंदुआ के नए रिपोर्ट के अनुसार भारत तेंदुआ की संख्या कितनी है भारत में? तो तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर तेंदुए भारत में हैं। 2024 में दुनिया में सबसे कम प्रजनन दर कहाँ दर्ज की गई है? तो दोस्तों दक्षिण कोरिया में। भारत की एजेंसी इसरो किस वर्ष तक चंद्रयान फोर को लॉन्च करेगी? तो दोस्तों 2028 तक। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो दोस्तों नीरज चोपड़ा, और उनको हाल ही में पेरिस ओलंपिक में सिल्वर मिला है, तो आपको पता होना चाहिए। और नदीम जो पाकिस्तान से संबंध रखते हैं, असद नदीम, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और भाला फेंक में अगर हम बात करें तो ओलंपिक में उन्होंने नया रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। तो आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में कितना उन्होंने कितना मीटर फेंका है, 92.57 या 92.97, ठीक है। तो देखिए इसमें एक पहले का रिकॉर्ड है और एक हाल में रिकॉर्ड बना है, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे अगर आप एक जागरूक स्टूडेंट हैं तो, ठीक है। वैसे तो आप हैं। कौन सा देश भारत की जन औषधि योजना से जुड़ने वाला पहला देश बना है? तो दोस्तों मॉरिशस है। रोमेन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 किसने जीता है? तो दोस्तों उनका नाम है पंकज कुमार चटर्जी, ठीक है। रोमेन रोलैंड पुरस्कार, ठीक है, रोमेन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 है, ठीक है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का अतिरिक्त महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम क्या है? उनके नाम में चौधरी आता है, उनका कंप्लीट नाम आप बताएंगे। चलिए बात करते हैं अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर। मार्च 2024 में हरियाणा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो दोस्तों उनका नाम है नायब सैनी। सर रिचर्ड हेडली पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के क्रिकेटर कौन बने हैं? तो उनका नाम है रचिन रविंद्र, जो न्यूजीलैंड से संबंध रखते हैं। और देखिए दोस्तों, जो आईसीसी है, ठीक है, तो उसने रचिन रविंद्र को rising player of the year भी घोषित किया है, ठीक है। तो इंटरनेशनल क्रिकेट क्लब ने इनको राइजिंग, ठीक है, rising player of the year घोषित किया है। उसके बाद फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा। आज़ादी के बाद समान नागरिक संहिता अधिनियम लागू करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड। मार्च 2024 में सिप्री द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक बना है? तो दोस्तों भारत है।
मार्च 2024 में विदेश सचिव के रूप में किसका कार्यकाल बढ़ाया गया? तो दोस्तों उनका नाम है विनय मोहन क्वात्रा। फरवरी 2024 में माह का ICC player of the month किसको मिला है? तो दोस्तों एनाबेल सदरलैंड को, जो ऑस्ट्रेलिया से संबंध रखते हैं, और यशस्वी जायसवाल जो भारत से संबंध रखते हैं, ठीक है। सातवीं बार संतोष ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों उनका नाम है सर्विसेज, ठीक है। भारत में नागरिक संशोधन कानून किस तिथि को लागू हुआ? तो दोस्तों 11 मार्च 2024 को, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ठीक है, अगर बात करें किस राज्य में कोचरब आश्रम का उद्घाटन किए हैं? तो दोस्तों गुजरात में। अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखिए। मार्च 2024 में किसे चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पे ज्ञानेश्वर कुमार और सुखबीर सिंह संधू को, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय जांच एजेंसी के कौन से ऐप का उद्घाटन किया? तो दोस्तों संकल्प ऐप, ठीक है, तो संकल्प ऐप आप याद रखना। मार्च 2024 में चमेली देवी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है ग्रीष्म ठाकुर, रितिका चोपड़ा, ठीक है। किस आईआईटी ने पानी और हवा दोनों को, दोनों में चलने वाला हाइब्रिड मानव रहित वाहन विकसित किया है? तो दोस्तों आईआईटी जयपुर ने, ठीक है। तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट है ये, पानी और हवा दोनों में चलने वाला हाइब्रिड मानव रहित वाहन है, ठीक है। उसके बाद मार्च 2024 ने बहरीन ग्रैंड प्रीमियर लीग का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों मैक्स वेरस्टेपन, ठीक है, नाम क्या है? मैक्स वेरस्टेपन, ठीक है। उसके बाद भारत का सबसे ऊंचा मौसम टावर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों भोपाल में। मार्च 2024 में यूएनडीपी द्वारा जारी लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? तो दोस्तों एक सौ चौंतीस, चौंतीस है। टॉप थ्री देश स्विट्जरलैंड, नॉर्वे और आइसलैंड है, ठीक है। मार्च 2024 में किस देश ने पहले लेजर हथियार ड्रैगन फायर का परीक्षण किया है? तो दोस्तों यूनाइटेड किंगडम ने, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा जारी एफआईएच महिला विश्व रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो दोस्तों उसका नाम है नीदरलैंड। टॉप तीन देश कौन-कौन से हैं? नीदरलैंड, अर्जेंटीना और जर्मनी, याद रखेंगे। उसके बाद देखिए वार्षिक जलवायु स्थिति रिपोर्ट 2023 जारी की गई है किसके द्वारा? तो ये विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा। उसके बाद गगनयान अंतरिक्ष उड़ान मिशन के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों की सहायता के लिए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र द्वारा कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो दोस्तों सखी ऐप, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद डायना मेमोरियल अवार्ड्स 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है उदय भाटिया, जो दिल्ली से संबंध रखते हैं। उसके बाद मानसी गुप्ता, जो हरियाणा से संबंध रखती हैं, ठीक है। मार्च 2024 में किस मलयालम कवि को उनके काव्य संग्रह रुद्र सात्विकम के लिए तैंतीसवें सरस्वती सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है प्रभा वर्मा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। महिला प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर।
भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन की शुरुआत कहाँ होगी? तो दोस्तों बेंगलुरु, कर्नाटक में। भारतीय नौसेना ने अपना पहला स्वतंत्र मुख्यालय नौसेना भवन कहाँ स्थापित किया है? तो दोस्तों नई दिल्ली में। मतदान को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य में मिशन 414 अभियान को शुरू किया गया है? तो दोस्तों उमा रेल, ठीक है, उमा रेले के द्वारा। तो आप याद रखेंगे किस राज्य में, ठीक है, तो आप राज्य बताएंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र द्वारा जलवायु रिपोर्ट के अनुसार अब तक का सबसे गर्म वर्ष कौन सा है? तो दोस्तों आप ये भी कमेंट सेक्शन में बताएंगे, 2023, 2022 या 2024। चलिए बात करते हैं अन्य अपने महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर। मार्च 2024 में भारत सरकार की प्रवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों शेफाली बी शरण को। लोकतंत्र के लिए तीसरे शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों दक्षिण कोरिया, हमने बात की थी। यूरोपीय देश वेल्स के पहले अश्वेत नेता कौन बने हैं? तो उनका नाम है Vaughan Gething. All India Radio की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो मौसमी चक्रवर्ती, हमने बात किया था। मार्च 2024 में संगीत कला निधि पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों टीम टी एम कृष्णा को। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में सबसे खुशहाल देश कौन सा बना है? तो दोस्तों फिनलैंड टॉप पे है, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। भारत का स्थान 126वां है, ठीक है, खुशहाल देशों की श्रेणी में। मार्च 2024 में माइक्रोसॉफ्ट का नया एआई प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है मुस्तफा सुलेमान, ठीक है। उसके बाद संजीव मुखर्जी किस राज्य के पुलिस महानिदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों पश्चिम बंगाल के, नाम है संजीव संजय मुखर्जी, ठीक है, मैंने संजीव बोल दिया था। उसके बाद कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन 119वां सदस्य बना है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का 119वां सदस्य माल्टा बना है, ठीक है। इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो उनका नाम है Naveen Jindal. Indian bank association के प्रबंध निदेशक मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो उनका नाम है एम बी राव। मार्च 2024 में क्यूबा में भारत का अगला दूत किसे नियुक्त किया गया है? तो टी आर्मस्ट्रॉन्ग चांगसन को, ठीक है। विश्व जल दिवस 2024 का थीम क्या है? तो वाटर फॉर पीस, ठीक है। किस राष्ट्रीय एथलीट ने कैलिफोर्निया में दस हजार मीटर, दस हजार मीटर डॉस में 16 साल पुराना राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है? तो दोस्तों गुलवाल सिंह, ठीक है। तो कैलिफोर्निया में 10,000 मीटर डॉस में, ठीक है। उसके बाद प्रसार भारती के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नवनीत कुमार सहगल। किस राज्य में देश की पहली द्रवीकृत प्राकृतिक गैस एलएनजी बस का उद्घाटन किया गया है? तो दोस्तों महाराष्ट्र में। मार्च 2024 में भारत निर्वाचन आयोग की राष्ट्रीय दिव्यांग आइकन कौन बनी है? तो दोस्तों उनका नाम है शीतल देवी। उसके बाद वैज्ञानिक अनुसंधानों के लिए जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक कौन बनी है? तो उनका नाम है आदिति सेंडे, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जीडी बिरला पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो वैज्ञानिक अनुसंधान, ठीक है, साइंटिफिक रिसर्च में आपको पता होना चाहिए। उसके बाद 77वां बाफ्टा अवार्ड्स 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? तो दोस्तों ओपेनहाइमर ने, ठीक है। तो किसमें? 77वां बाफ्टा अवार्ड्स 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब।
नई दिल्ली में 28वें बीएससी एक्सपो 2024 का उद्घाटन किसने किया? अनुराग सिंह ने। भारत के किस राज्य में लखपति दीदी सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो दोस्तों राजस्थान में। इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो उनका नाम है प्रबोवो सुबियांतो। 2024 में अंठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों देखिए, जहां पे जो प्रश्न रिपीट होते हैं तो मैं आपसे पूछ लेता हूं, ठीक है। तो जगत गुलजार और जगत गुरु रामभद्राचार्य को मिला है। किस देश ने पहली बार बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता है? तो दोस्तों भारतीय महिला टीम ने उप विजेता थाईलैंड रहा है, ठीक है। तो पहली बार badminton Asia Asia team championship जीता है भारतीय महिला टीम ने, ठीक है। कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ईगा स्वास्टिका ने, ठीक है, जो पोलैंड से संबंध रखती हैं। Under water photographer of the year 2024 का पुरस्कार किसे मिला है? तो दोस्तों उनका नाम है एलेक्स, ठीक है। Dada Saheb Phalke international film festival award 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे मतलब सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे घोषित किया गया है और Dada Saheb Phalke international film festival का अवार्ड किसे मिला है, ठीक है। तो वो है जवान मूवी, ठीक है, याद रखेंगे। हिंद महासागर में भारतीय नौसेना के द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या है? तो ऑपरेशन संकल्प, याद रखेंगे। चुनाव आयोग ने चुनाव प्रक्रिया की निगरानी के लिए किस ऐप का लॉन्च किया है? तो दोस्तों उसका नाम है ई विजिल ऐप। कौन सा राज्य चौदहवीं सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 में शीर्ष स्थान पर रहा? तो दोस्तों हरियाणा। एबल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो मिशेल टेलाग्रांट को। पुर्तगाल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो उनका नाम है लुइस मॉन्टेनेग्रो। Peris Olympic 2024 में भारत के ध्वजवाहक कौन बने हैं? तो दोस्तों शरद कमल। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। चौथे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों असम के गुवाहाटी में। अब यहाँ पे अन्य देश की टॉप रैंकिंग देखिए, अगर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की बात करें तो इसमें शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो दोस्तों शीर्ष स्थान पर रहा है फ्रांस, ठीक है। और उसके साथ साथ अन्य जो देश हैं उसमें जर्मनी, इटली, जापान, सिंगापुर ये रहे हैं। अब भारत की रैंकिंग कितनी है? पचासवीं रैंकिंग है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे किसमें? हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत का स्थान पचासीवां है और टॉप पे फ्रांस है, आप याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों पे। भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित फिल्म है इरा। अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में 150 मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो सुनील छेत्री, ठीक है। फुटबॉल की बात हो रही है। मार्च 2024 में पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों ब्रसेल्स, बेल्जियम में। हाल ही में 2024 में सेनेगल का अगला राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है बसीरो दियोमाए, ठीक है। तो देखिए दोस्तों सभी के सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और वन लीनियर में भी हम लगभग नहीं कुछ तो 500 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं और इसके बाद से जो आपका आएगा सेशन उसमें ना एमसीक्यू होगा, ठीक है। और जो आपने वन लीनियर सीखा है उसका टेस्ट भी आप लगा पाएंगे और बिल्कुल ध्यान से लगाइएगा, आपके एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनेगा और एकदम बिल्कुल निश्चिंत होकर आप इस सेशन को एंजॉय कीजिएगा, ठीक है।
भारत में पूरे देश में एक समान समय सुनिश्चित करने के लिए कौन सी घड़ी का उपयोग करेगा? तो दोस्तों परमाणु घड़ी, ठीक है। तो भारत पूरे देश में एक समान समय सुनिश्चित करने के लिए परमाणु घड़ी का प्रयोग करेगा। पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो के महानिदेशक कौन बने हैं? तो उनका नाम है Rajiv Sharma. Australian grand premier league 2024 किसने जीता है? तो दोस्तों कार्लोस सैंज। आयरलैंड के नए युवा प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो उनका नाम है साइमन हैरिस। पृथ्वी के सबसे दूरस्थ बिंदु नीमो तक पहुंचने वाला दुनिया का सबसे पहला व्यक्ति कौन बना है? तो दोस्तों उसका नाम है क्रिस ब्राउन। उसके बाद इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता है? तो उनका नाम है क्रिस्टिना पिस्कोवा, जो चेक गणराज्य से संबंध रखती हैं। उसके बाद विश्व की पहली हवाई टैक्सी सेवा दुबई ने स्टार्ट किया है। टाटा डिजिटल ने के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो दोस्तों नवीन ताहिलियानी, ठीक है, क्या नाम है? नवीन ताहिलियानी। किस राज्य ने आपदा चेतावनी डिवाइस नीतीश को लॉन्च किया है? तो दोस्तों बिहार, ठीक है। किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा राम मंदिर बनेगा? तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में। किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री व्योमश्री योजना 2024 व्योश्री योजना 2024 की शुरुआत की गई है? तो दोस्तों महाराष्ट्र के द्वारा, ठीक है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो उनका नाम है सदानंद वसंत, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप। सूरत डायमंड्स बोरस तथा नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो सूरत डायमंड्स बोरस का, ठीक है, सूरत डायमंड्स बोरस का नया अध्यक्ष गोविंद ढोलकिया को नियुक्त किया गया है। चंद्रयान थ्री लैंडिंग साइट को अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मान्यता दे दी है, इसका नाम क्या रखा गया है? तो दोस्तों शिव शक्ति। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ ने किस देश को अपने डिजिटल इनोवेशन बोर्ड के सह अध्यक्ष के रूप में चुना है? तो दोस्तों भारत। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो उनका नाम है निधु सक्सेना। मार्च 2024 में प्रतिष्ठित टाइम्स पावर आइकन 2024 अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो उनका नाम है दोस्तों विजय जैन, ठीक है। चलिए, फरवरी 2024 में जारी फीफा रैंकिंग 2024 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों एक सौ सत-, एक सौ सत्रह पे। टॉप थ्री देश कौन है? अर्जेंटीना, फ्रांस और इंग्लैंड, ठीक है। तो आप याद रखेंगे भारत है, ये भारत नहीं है। <laughs> That was my mistake, sorry for that. आप याद रखेंगे भारत किस स्थान पर रहा है तो 117 में, ठीक है। सतहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड्स 2024 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसने मतलब चुना है? तो क्रिस्टोफर को। और यहाँ पे हमने देखा क्रिस्टोफर नॉलन की जो मतलब मूवी है उसका नाम है हाइमर्स, ठीक है। आप बताएंगे पूरा नाम ओपेनहाइमर्स है या फिर क्या है। फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में भारत मार्ट का शिलान्यास किया है? तो दोस्तों दुबई में, ठीक है, दुबई के संयुक्त अरब अमीरात में, ठीक है। तो आप याद रखेंगे दुबई एक सिटी है और संयुक्त अरब अमीरात एक देश है।
किस राज्य सरकार ने युवाओं को ब्याज मुक्त ऋण देने के लिए स्वयं योजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों उड़ीसा ने, ठीक है। और Uttar Pradesh ने यम युवा करके एक योजना स्टार्ट करी है, जिसमें युवाओं को पाँच लाख तक बिना मतलब किसी ऋण के, बिना किसी ब्याज के ऋण मिलेगा उनके, मतलब किसी जैसे इंटर होता है ना इंटरप्रेन्योरशिप, उसके लिए, उद्यमिता के लिए। उसके बाद स्वयं का फुल फॉर्म क्या है? स्वतंत्र युवा उद्यमी। चंद्रमा पर पहुंचने वाली दुनिया की पहली निजी कंपनी कौन सी बनी है? तो दोस्तों उसका नाम है इंट्यूटिव मशीन, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों? इंट्यूटिव मशीन, आप याद रखेंगे, इसका नाम थोड़ा अजीब है। किस राज्य में भारत की सबसे लंबी परिवहन सुरंग टी फिफ्टी शुरू की गई है? तो दोस्तों जम्मू कश्मीर में। किस विश्वविद्यालय में उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जा रहा है? तो दोस्तों बीएचयू में। वर्ष 2023 में दुनिया की सबसे ज्यादा बिकने वाली कार निर्माता कंपनी कौन सी बनी है? तो दोस्तों टोयोटा, ठीक है। तो 2023 में सबसे अधिक बिकने वाली कार निर्माता कंपनी टोयोटा बनी है, जो जापान से संबंध रखती है। छत्तीसवें राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन किस शहर में किया गया? तो दोस्तों हैदराबाद, तेलंगाना, ठीक है। उसके बाद सांभर महोत्सव 2024 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो दोस्तों राजस्थान, सांभर झील आपको पता ही है। टाटा ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो दोस्तों एयरबस के साथ, ठीक है। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क वाला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों भारत, पहले पे है अमेरिका। फरवरी 2024 में सबसे तेज दस हजार टी ट्वेंटी रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो दोस्तों बाबर आजम, ठीक है। हाल ही में शशि थरूर को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से पुरस्कृत किया गया? तो दोस्तों Chevalier de la Legion d'Honneur award से सम्मानित किया गया है, जो फ्रांस का एक सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। क्या नाम है इसका? Chevalier de la Legion d'Honneur award, ठीक है। Dada Saheb Phalke international film festival award 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन रहे हैं? तो वो शाहरुख खान रहे हैं, ठीक है। उसके बाद फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की सबसे लंबी, अब यहाँ पे सबसे लंबी रेलवे सुरंग की बात हो रही है, ठीक है, तो इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो दोस्तों इसका उद्घाटन जम्मू कश्मीर में किया गया है, याद रखेंगे। डबलिंग इन डिप्लोमेसी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका नाम है एस डी मुनि, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों? एस डी मुनि। चलिए बात करते हैं अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों पे। महासागरों और वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए पेस मिशन किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों नासा ने। नामीबिया के नए कार्यकारी राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो उनका नाम है नांगोलो मबुम्बा। राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 का थीम क्या रखा गया है? तो दोस्तों इंस्पायर इंक्लूजन प्रतिवर्ष 13 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय महिला दिवस आप याद रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों नवाब सलाम को, जो लेबनान से संबंध रखते हैं, ये बने हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के नए अध्यक्ष। एक करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों हमने पूछा था यह प्रश्न, ठीक है, और आंसर आपको मिल गया असम, ठीक है।
आप बताएंगे दुनिया में सबसे बड़ा नदी द्वीप किस राज्य में है, किस नदी पर है, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संयुक्त अरब अमीरात के किस शहर में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किए हैं? तो दोस्तों अबू धाबी में, याद रखेंगे। एक करोड़ घरों को प्रतिमाह 300 यूनिट मुफ्त बिजली उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार ने किस योजना की शुरुआत करी है? तो दोस्तों प्रधानमंत्री सूर्य घर मुक्ति बिजली योजना, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए सर, सूर्य घर मुक्ति बिजली योजना है, तो कितने घरों को कवर किया जाएगा दोस्तों? मैंने एक करोड़ घरों की बात करी थी, तो आप याद रखेंगे। ये डाटा पूछा जाएगा क्योंकि देखिए दोस्तों आयुष्मान भारत जब आया था तो उसमें पूछा था कि कितने फैमिली को, ठीक है, तो आप यहाँ पे घरों की बात रख, याद रखेंगे एक करोड़ घरों को। गणतंत्र दिवस 2024 व समारोह में कितने व्यक्तियों को वीरता के लिए राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों दो व्यक्तियों को, ठीक है। अब देखिए हम बात करते हैं पहली एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो दोस्तों शिमला में। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 का theme invest in women accelerate progress, ठीक है, तो ये है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 का थीम। किस डेट को मनाया जाता दोस्तों? 8 मार्च को, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस डेट को? 8 मार्च। 8 मार्च आप दिमाग में बिठा लीजिए, ठीक है, इस डेट को नहीं भूलना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपने अन्य टॉपिक के ऊपर। किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform CS space launch किया गया है? तो दोस्तों केरल के द्वारा। कॉल इंडिया की सहायता कंपनी, सहायक कंपनी गेवरा खदान एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान बनने जा रही है। अब यहाँ पे बताना है आपको ये किस राज्य में स्थित है, तो छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो आप याद रखेंगे कॉल इंडिया की सहायक कंपनी गेवरा खदान एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान वाली कंपनी बनने जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा, अ, मतलब ऐसे मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है, तो आप ध्यान देंगे। किस देश को खसरा और रूबेला चैंपियनशिप पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों भारत को, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसे ग्रीन चैंपियनशिप अवार्ड 2024 से सम्मानित किया है? तो उनका नाम है पंक्ति पांडे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखेंगे। देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ढोलेरा, गुजरात में। वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी महिला व्यवसाय और कानून सूचकांक 2024 में भारत और भारत कौन से स्थान पर है? भारत और नहीं है। वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी महिला व्यवसाय और सूचकांक 2024 में भारत की रैंक कौन सा है? तो दोस्तों 113। किस राज्य में हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों आप बताएंगे। देखिए मैं आपको बता देता हूं राजस्थान है, लेकिन किस स्थान पर आप बताएंगे, ठीक है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे राज्य पूछा जा रहा है तो राजस्थान ही होगा। <laughs> चलिए बात करते हैं अन्य प्रश्नों पे।
मार्च 2024 में दुनिया की सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो उनका नाम है जोफ जेफ बेजोस, ठीक है। किस राज्य में भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो दोस्तों पटना, बिहार। देखिए अभी वर्तमान में अगर पूछा जाए कि जो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है वो क्या है, तो दोस्तों गंगा की डॉल्फिन, ठीक है। अगर पूछा जाए Uttar Pradesh का जलीय जीव क्या है, तो दोस्तों गंगा की डॉल्फिन। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए वर्तमान में दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है, तो दोस्तों वो हो जाएगा आपका एलन मस्क। लेकिन मार्च 2024 में अगर पूछा जाए तो जेफ बेजोस था, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न कम ही पूछे जाते हैं, लेकिन नीचे ये दूसरा वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हंगरी के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो तामस सुल्योक, ये पूछा जाता है, ठीक है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024, ठीक है, इसे मतलब किसे दिया गया है? तो दोस्तों डॉक्टर प्रदीप महाजन को। मार्च 2024 में किसके द्वारा दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम के दौरान हज तीर्थ यात्रियों के लिए हज सुविधा ऐप लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों स्मृति ईरानी के द्वारा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अनुमोदन करने वाला संतानवां सदस्य कौन सा बना है? तो दोस्तों पनामा, याद रखेंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन अपने वहाँ है ना, तो आप याद रखेंगे। संतानवा सदस्य देश कौन बना है? पनामा। उसके बाद पांचवें राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? तो यतिन भास्कर दुग्गल, जो हरियाणा से संबंध रखते हैं। महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश ने, ठीक है। महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया है। मार्च 2024 में किस देश ने नाटो का बत्तीसवां सदस्य मतलब ग्रहण किया है? तो दोस्तों स्वीडन ने, ठीक है। तो नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश स्वीडन बन चुका है, याद रखेंगे। प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण के विजेता कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है पुनेरी पलटन। किस देश ने पहला U A U E F A women's national football league 2023-24 का खिताब जीता है? तो दोस्तों स्पेन ने, ठीक है। मार्च 2024 में किस देश ने गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने के लिए विधेयक पारित किया है? तो दोस्तों फ्रांस ने, ठीक है। कैबिनेट द्वारा पीएम सूर्य घर मुक्ति बिजली योजना के लिए कितने करोड़ रुपए की धनराशि को मंजूरी दी गई है? दोस्तों पचहत्तर हजार इक्कीस करोड़ रुपए को, ठीक है। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना की शुरुआत की गई है? तो नई दिल्ली में। किस आईआईटी के द्वारा अखिल भारतीय अनुसंधान विद्वान शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया? तो दोस्तों आईआईटी मद्रास के द्वारा। किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों कोलकाता, पश्चिम बंगाल। मार्च 2024 में किस राज्य सरकार ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना का शुभारंभ किया है? तो दोस्तों झारखंड ने।
अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ें। Thank you very much.